ड्रग्स मामले में आर्यन खान को मिली बड़ी राहत। ये राहत कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि आर्यन खान को मीडिया के कारण मिली है। क्या राहत मिली है और कैसे आर्यन खान ड्रग्स मामले से थोड़े रिलैक्स फील कर सकते हैं, मैं आपको बताती हूँ। आर्यन खान जो कि तकरीबन सत्ताईस अट्ठाईस दिन जेल में बिताकर आए, उन्हें जब बेल हुई थी अक्टूबर महीने में तो उसमें कुछ शर्तें थी। उसमें से एक शर्त ये भी थी कि एवरी फ्राइडे आर्यन को एनसीबी के बॉम्बे वाले ऑफिस में ग्यारह से दो के बीच हाजिरी लगानी होगी। बेल होने के बाद आर्यन खान नियमित रूप से यह हाजिरी लगाने जाते रहे हैं। मीडिया ने उन्हें स्पॉट भी किया है। लास्ट फ्राइडे जिस दिन आर्यन खान एनसीबी के ऑफिस पहुंचे थे उस दिन भी वो क्लिक हुए थे, लेकिन अब इस फ्राइडे से आर्यन खान को बॉम्बे एनसीबी के ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पिछले फ्राइडे ही आर्यन खान ने बॉम्बे हाईकोर्ट में एक अर्जी लगाई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि क्योंकि जो ड्रग्स मामला है उसमें कुछ सामने आया ही नहीं और अब ये जो केस है ये बॉम्बे एनसीबी के पास है ही नहीं, ये केस तो दिल्ली की एसआईटी को ट्रांसफ़र हो गया है। ऐसे में आर्यन को हर फ्राइडे बॉम्बे एनसीबी हाजिरी लगाने जाने की ज़रूरत नहीं है, इसीलिए वो रिक्वेस्ट करते हैं कि उन्हें इस हाजिरी लगाने की बात से रिलैक्सेशन मिले। साथ ही जब भी वो फ्राइडे को वहाँ पर जाते हैं तो भारी मात्रा में मीडिया मौजूद होती है, जिसके चलते सिक्योरिटी की भी ज़रूरत होती है और पुलिस को भी तैनात रहना पड़ता है, तो व्यवस्थाओं की देखरेख हो जाती है एवरी फ्राइडे। इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए आर्यन ने इस कंडीशन में रिलैक्सेशन मांगा था कि ये जो हाजिरी लगाने वाली चीज़ है ये आप बंद करवा दीजिए। बॉम्बे हाई कोर्ट ने आर्यन की इस अर्जी को एक्सेप्ट करते हुए कहा है कि अब हर फ्राइडे आर्यन को एनसीबी मुंबई ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है। हालांकि एक कंडीशन के साथ उनकी इस अर्जी को एक्सेप्ट किया है। उन्हें कहा गया है कि अगर दिल्ली एसआईटी जब भी तुम्हें बुलाना चाहे तो बहत्तर आवर्स के अंदर तुम्हें दिल्ली पहुंचकर हाजिरी लगानी होगी। इस कंडीशन को आर्यन ने माना और मानने के बाद ही ये ऑर्डर पास किया गया है। इसके अलावा आर्यन ने एक और रिक्वेस्ट की थी कि उन्हें मुंबई से बाहर ट्रैवल करने के लिए अलाउ किया जाए। उनकी इस कंडीशन को भी बॉम्बे हाईकोर्ट ने एक्सेप्ट किया है, एक शर्त के साथ कि मुंबई छोड़ने से पहले आर्यन खान कहाँ कहाँ जाने वाले हैं और कब वापस लौटने वाले हैं, ये सारी डिटेल्स कोर्ट को देनी होगी, उसके बाद ही वो मुंबई छोड़ सकेंगे। तो दो बहुत बड़े रिलैक्सेशन ड्रग्स मामले में आर्यन खान को मिले हैं। आपको बता दें कि ये दो अक्टूबर की क्रूज पार्टी है जहां से एनसीबी ने आर्यन खान को अरेस्ट किया था। एनसीबी का दावा था कि इन सभी के पास ड्रग्स मिले हैं। हालांकि आर्यन के पास से ना ड्रग्स मिला ना ही ड्रग्स उन्होंने कंज्यूम किया हुआ था, लेकिन अकॉर्डिंग टू एनसीबी इन सभी की प्लानिंग थी क्रूज पार्टी पर जाकर ड्रग्स लेने की।